Hello friends, welcome to vbshrivastawa classes. हम इस वीडियो में bihar daroga और BSSC Inter level की जो एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए इंपॉर्टेंट current affairs को डिस्कस कर रहे हैं। ओके, ये तीसरा वीडियो है, इससे पहले हमने दो वीडियो अपलोड कर दिया है, अगर आपने उसे नहीं देखा है आई बटन पे लिंक है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। ओके, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, फर्स्ट जो करंट अफेयर है, JIMEX maritime exercise 2023 was organized between Navy of India and which country? JIMEX maritime exercise 2023 का आयोजन भारत और किस देश की नौसेना के बीच में किया गया? तो ये जो एक्सरसाइज है, नौसेना की एक्सरसाइज है, ये जापान और भारत के बीच में ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसका नाम क्या है? JIMEX maritime exercise. Okay, JIMEX maritime exercise इस साल ये कहाँ पे हुआ? तो ये विशाखापट्टनम में हुआ। और ये इस साल जो ऑर्गेनाइज किया गया 2023 में, ये ग्यारहवां इसका एनिवर्सरी था। ओके, नेक्स्ट है, when is world Malala day celebrated every year? विश्व मलाला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये 12 जुलाई को हर साल मनाया जाता है। इसकी थीम इस साल क्या थी? इस साल इसकी थीम थी I am Malala. Okay, ये मलाला यूसुफजई जो थी उनके बर्थडे के दिन को हम वर्ल्ड मलाला डे मनाते हैं। ओके, इन्होंने वुमेंस राइट और उनके एजुकेशन के लिए बहुत ज़्यादा काम किया, इसलिए हम इनके बर्थडे जो कि 12 जुलाई को होता है उस दिन को हम क्या मनाते हैं? मलाला दिवस मनाते हैं। ओके, और इस साल क्या थीम थी? I am Malala. Okay, next है, who has been appointed as the new managing director and CEO of SBI card? SBI card के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है अभिजीत चक्रवर्ती जी। अभिजीत चक्रवर्ती जी को एसबीआई कार्ड के नया प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया गया है। ओके, नेक्स्ट है, who has been appointed as the next ambassador of India to Lithuania? Lithuania में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है देवेश उत्तम जी को। ओके, ये जो लिथुआनिया है ये यूरोप की एक कंट्री है। इसका जो कैपिटल की बात करें तो विल्नियस इसकी कैपिटल है, और करेंसी की बात करें तो यूरो यहाँ की करेंसी है। ओके, नेक्स्ट है, which state और UT has launched mobile Dost app? किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया है? ये जम्मू एंड कश्मीर जो कि एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश है, इसने मोबाइल दोस्त ऐप नाम की एक ऐप लॉन्च की है। ओके, इसका लॉन्च, इसे जो लॉन्च किया गया वो डॉक्टर अरुण, अरुण कुमार मेहता जी हैं।
अरुण कुमार मेहता जो कि क्या है, चीफ सेक्रेटरी हैं जम्मू एंड कश्मीर के, उनके द्वारा इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। इस एप्लीकेशन के माध्यम से जो भी गवर्नमेंट के द्वारा जो सर्विसेज होती है वो जनता को प्रोवाइड की जाएगी। ओके, नेक्स्ट है which Indian has won the silver medal in para athletics world championship 2023। Para athletics विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय ने रजत पदक जीता है? तो यह है निषाद कुमार जी। अगर हम पैरा एथलेटिक्स वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की बात करें तो ये ऑर्गेनाइज इस बार कहाँ हुई? पेरिस में हुई, जो कि फ्रांस में है। ओके, और ये इस साल जो ऑर्गेनाइज हुआ ये दसवां एडिशन था, दसवां संस्करण था। ओके, नेक्स्ट है the ministry of defence and up has approved the purchase of how many Rafale fighter jet for Indian navy. रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए कितने राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद को मंजूरी दी है? तो ये है छब्बीस, टोटल छब्बीस राफेल विमान खरीदा जाएगा भारतीय नौसेना के द्वारा। ये राफेल विमान को बनाता कौन है? तो डसॉल्ट एविएशन, जो कि एक फ्रांस की एक कंपनी है, वो इसे बनाती है। ओके, नेक्स्ट है which two new जजेज has been appointed by president Draupadi Murmu in Supreme Court. तो ये जुलाई में जो अपॉइंटमेंट हुआ है, है ना, राष्ट्रपति मुर्मू ने सुप्रीम कोर्ट के किन दो मुख्य न्यायाधीशों को, सॉरी, किन दो नए न्यायाधीशों को नियुक्त किया है? तो यह है जस्टिस उज्ज्वल भुइयां और जस्टिस, जस्टिस एस वी भाटी। इन दो जो जज हैं इनको हमारी जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू ने, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त किया है। ओके, नेक्स्ट है with whom has the ministry of defence has tied up for the sale of nutritious food for the armed forces. रक्षा मंत्रालय ने सशस्त्र बलों के लिए सुरक्षित और पौष्टिक भोजन के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया गया है एफ एस एस ए आई के साथ। Okay, F S S I A I की जो अगर हम हेडक्वार्टर की बात करें तो वो न्यू दिल्ली में है, और उसके स्टैब्लिशमेंट की बात करें, गठन कब हुआ था, तो ये हुआ था पाँच सितंबर दो हज़ार आठ को। ओके, नेक्स्ट है who has been selected the ICC women's player of the month for month June. June महीने के लिए ICC women's player of the month किसे चुना गया है? तो यह है एशले गार्डनर। ओके, जो कि ऑस्ट्रेलिया की एक क्रिकेट खिलाड़ी हैं और इन्हें जून मंथ के लिए ICC women's player of the month चुना गया है। Okay, who has been selected the ICC men's player of the month for the month of June. June महीने के लिए ICC men's player of the month किसे चुना गया है? तो यह है वानिनाडु हसरंगा। ओके, वानिनाडु हसरंगा जी ये श्रीलंका के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें what percentage of GST has been fixed on online gaming in fiftieth meeting of GST council. GST council की पचासवीं बैठक में ऑनलाइन गेमिंग पर कितने प्रतिशत जीएसटी निर्धारित की गई है? तो ये निर्धारित की गई है अट्ठाईस परसेंट। ओके, जो ये पचासवां जो बैठक हुआ जीएसटी काउंसिल की, ये कहाँ पे हुआ? तो ये हुआ आपका विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में ग्यारह जुलाई 2023 को। ओके, नेक्स्ट है according to the report of global fire power what is the rank of India in world's most powerful armies. Global fire power की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत की रैंक क्या है? भारत की रैंक चौथी है। पहले रैंक पे अमेरिका है, दूसरे में रसिया, तीसरे पे चाइना और चौथे पे भारत है। ओके, नेक्स्ट है who has become the first Indian to named the best Asian under twenty males athlete of the year. वर्ष के सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? ये हैं सेल्वा प्रभु तिरुमरन जी। ओके, नेक्स्ट है who won the gold medal in forty K G category of Commonwealth weight lifting championship. Commonwealth weight lifting championship की चौबीस किलोग्राम कैटेगरी में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता गया है ज्योत्सना सबर के द्वारा। ओके, नेक्स्ट है DGCA has recognized the first flying training organization of which state. DGCA ने किस राज्य के पहले फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मान्यता दी है? तो ये तमिलनाडु की जो फ्लाइंग ऑर्गेनाइजेशन है इसको मान्यता दी गई है डीजीसीए के द्वारा। ओके, और ये तमिलनाडु की पहली फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, इस वीडियो में इतना ही। Thank you.